क्या तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो चुका है? कैसे कई देशों के बीच में चल रही प्रॉब्लम्स पूरे विश्व को मुसीबत में डाल सकती है? कैसे होने वाला है तीसरा विश्व युद्ध? चलिए इन सारे सवालों के जवाब जानते हैं knowledge central की इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी विनती है दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है और ऐसी ही रोचक एवं ज्ञानवर्धक वीडियोस देखने के लिए और हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हेलो दोस्तों, आज के 21वीं सदी में हर देश आगे बढ़ने की दौड़ में लगा हुआ है, फिर चाहे वो अमेरिका हो, russia हो या चाइना। सभी चाहते हैं कि वो वर्ल्ड लीडर का ताज उनके सर पर हो और इसी कोशिश में ये लोग अक्सर एक दूसरे की सुरक्षा में सेंध लगाने की ताक में रहते हैं। अमेरिकन इलेक्शंस में रशियन साइबर सोल्जर का इन्वॉल्व होना इसका जीता जागता एग्जाम्पल है। ऐसी घटनाओं से हमें पता चलता है कि कुछ देशों के बीच में सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा। वर्ल्ड वॉर 1 और 2 की लड़ाइयाँ हथियारों से लड़ी गई थी। लाखों सैनिक और आम नागरिकों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। हिरोशिमा और नागासाकी में गिराए गए एटम बॉम्ब से हुए विनाश के बारे में तो आप जानते ही होंगे। तो चलिए अब बात करते हैं कि ये world war 3 कैसे लड़ी जाएगी। आजकल के संयोग को देखकर ऐसे लगता है कि यह विश्व युद्ध cyber war पे होने वाली है और इस वॉर में बंदूक, बॉम्ब, टैंक आदि इन सब चीज़ों का इस्तेमाल नहीं होगा। लेकिन क्या है ये cyber war? बिना बॉम्ब टैंक के युद्ध सुन के ही अजीब लगता है, है ना? लेकिन हाँ, आइए देखते हैं कि क्या है ये cyber war. Cyber war या साइबर वॉरफेयर, इसका मतलब ये हुआ कि कोई देश अपने दुश्मन के सभी कंप्यूटर सिस्टम्स को hack कर लेगा और उनकी सारी गोपनीय जानकारी हासिल कर लेगा। सिर्फ जानकारी ही हासिल नहीं कर सकते, बल्कि दुश्मन के कंप्यूटर्स में अलग अलग वायरस भी डाल सकते हैं, जिससे उनका काम पूरी तरह से बिगड़ जाए या रुक ही जाए। इसमें सीधे किसी आम इंसान को हानि नहीं पहुंचेगी, पर पूरे देश को एक साथ कई तरह की मुसीबत में डाला जा सकता है। आजकल एक देश की सारी गोपनीय या फिर सीक्रेट जानकारियाँ, जैसे कि मिसाइल के कंट्रोल कोऑर्डिनेट्स, बॉम्ब बनाने का फॉर्मूला उनके सिक्योर्ड सर्वर पर स्टोर होता है। ऐसी जानकारी को अगर सारी दुनिया के सामने लाया जाए तो उस देश का काफ़ी भारी नुकसान हो सकता है। बड़ी बड़ी कंपनीज के सिस्टम्स, देश में बिजली का संचालन, बैंकिंग सिस्टम्स, टेलीफोन्स, ट्रांसपोर्ट करने के सिस्टम्स एक्सेट्रा, ये सब भी इंटरनेट के ज़रिए ही होते हैं। सोचिए, अगर एक देश में सभी मिसाइल्स या फिर रॉकेट्स का कंट्रोल दूसरे देश के हाथ में चला जाए तो क्या होगा? ये कितना खतरनाक साबित हो सकता है, इसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। इसी सिलसिले में भारत में हुए एक किस्से के बारे में बात करते हैं। आप सबको याद है, 12 अक्टूबर 2020 को मुंबई में कुछ घंटों के लिए पूरी तरह से बिजली चली गई थी। लोगों के घर की बिजली तो दूर, ट्रेन्स तक चलना बंद हो गए थे। तो अचानक से इतना बड़ा पावर कट कैसे हुआ? ऐसे कैसे अचानक पूरे मुंबई शहर की बिजली एक साथ चली गई? TheWire.in की रिपोर्ट्स के अनुसार पावर सिस्टम ऑपरेशन कोऑपरेशन की तरफ से तो कोई गड़बड़ नहीं हुई थी। उस समय महाराष्ट्र के होम मिनिस्टर अनिल देशमुख जी ने एक यूएस की रिपोर्ट पे ध्यान दिया, जिसका ये कहना था कि मुंबई में जो पावर कट हुआ है उसके पीछे चाइनीज हैकर्स का हाथ है।
जब अनिल देशमुख, साइबर सेल और बाकी मिनिस्टर्स ने इसमें तहकीकात की तब पता चला कि महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के सर्वर पे cyber attack हुआ है। इस cyber attack में 14 ट्रोजन हॉर्सेस, जिसे हम एक तरह का मालवेयर कह सकते हैं, वो MSCB के सर्वर में डाला गया था। और तो और 8 GB का डेटा MSCB के सर्वर पे आया था जो किसी फॉरेन सर्वर से डाला गया था। MSCB के सर्वर्स को कुछ ब्लैक लिस्टेड IP addresses के थ्रू लॉगिन करने की भी कोशिश की गई थी। चाइना पे शक इसीलिए गया क्योंकि चाइना का रेड एको नाम का एक हैकिंग ग्रुप है जिसने भारत के 10 बड़े सर्वर्स को निशाना बनाया है। पर जब उन्हें पूछा गया तब उनका ये कहना था कि उनका इसमें कोई हाथ नहीं, क्योंकि भारत के cyber attack के प्रति सुरक्षा काफ़ी शक्तिशाली है। ऐसा ही एक किस्सा जॉर्जिया के कॉलोनियल ऑयल पाइपलाइन कंपनी के साथ हुआ था। Vox.com के रिपोर्ट के अनुसार 7 मई को colonial pipeline company cyber attack की शिकार हुई थी, जिसको रैंसमवेयर अटैक भी कहते हैं। यानी कॉलोनियल कंपनी के कंप्यूटर सिस्टम तब तक हैक्ड रहेंगे जब तक हैकर्स ने मांगे हुए पैसे उन्हें दिए जाते हैं। यानी रैंसमवेयर को हम ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर सिस्टम को अगवा कर लेना और छोड़ने के लिए फिरौती के पैसे लेना। कॉलोनियल कंपनी सबसे बड़ी पेट्रोलियम कंपनी थी जिसको hack किया था डार्क साइड नाम के एक हैकर ग्रुप ने, जिनका ये कहना है कि उन्हें बस देश में पैसों की तकलीफ लानी है और वो किसी और से जुड़े नहीं हैं। ये बात का पता FBI ने लगाया था। 12 मिलियन डॉलर के पैसे या फिर रैंसम लेने के बाद जब हैकर्स ने कंपनी सर्वर को आज़ाद किया तब कंपनी का नुकसान होने के कारण उन्होंने फ्यूल का भाव बढ़ा दिया, पर ग्राहकों को इससे बड़ी दिक्कत होने लगी, इसलिए फ्यूल टैक्सेस को पूरी तरह से हटा दिया गया। तो आप देख ही सकते हैं कि एक बार दुश्मन का सर्वर hack हो गया, फिर वो देश की जनता, मिनिस्टर्स, सरकार सब के सब एक ही बार में कब्जे में आ जाते हैं। आप शायद यकीन नहीं करोगे, कई देशों में cyber war में करियर बना सकते हैं। ये सब देख के मैं तो यही उम्मीद करता हूँ कि हमारे देश की साइबर सुरक्षा पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दिया जाए और ऐसा विश्व युद्ध कभी भी ना हो, क्योंकि इससे पूरे के पूरे देश खत्म हो सकते हैं, वो भी बिना किसी खून खराबे के। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना ताकि आपके पहचान वालों को इस युद्ध के बारे में जानकारी मिले। हमारी ऐसी नई नई वीडियोस देखने के लिए knowledge central हिंदी को सब्सक्राइब कर दीजिए और याद से बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हम आपको मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना और अपने घर वालों का ध्यान रखें। Thank you.